हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आपका हमारे Anurag lab 3M YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपने कंप्यूटर में विंडोज इंस्टॉल कर रहे हैं और आपको यहां पे ड्राइव शो नहीं कर रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखते रहें। जब हम विंडोज इंस्टॉल करने जाते हैं तो यहाँ पे शो करता है कि नो ड्राइव्स फाउंड। तो अब हम इसे कैसे करेंगे, शिफ्ट के साथ में F10 press करेंगे और कमांड प्रॉम्प्ट खोल लेंगे। यहाँ पे गाइस हमें क्या करना है, डिस्क पार्ट कमांड चलानी है, डिस्क पार्ट, और यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे। इसमें अंदर जाने के बाद में लिस्ट डिस्क कमांड चलानी है और इसके बाद में यहाँ पे शो कर रहा है कि हमारे पास में केवल एक ड्राइव कनेक्टेड है जो कि हमारी इंटरनल हार्ड ड्राइव है। यहाँ पे गाइस हम जिस पेन ड्राइव से बूट कर रहे हैं वो शो नहीं कर रही है, तो क्या करना है, लिस्ट डिस्क दो तीन बार चलानी है। इसके बाद में हमें अपनी पेन ड्राइव को एक बार बीच में हटा के फिर से कनेक्ट कर लेना है और फिर से जब आप लिस्ट डिस्क कमांड चलाएंगे तो आपकी पेन ड्राइव शो कर जाएगी। यहाँ पे गाइज पेन ड्राइव को शो कर जाने के बाद में आपको अपने कंप्यूटर की इंटरनल हार्ड ड्राइव को डिस्क पार्ट से फॉर्मेट करना पड़ेगा। तो चलते हैं, सेलेक्ट डिस्क जीरो करके क्लीन कमांड चला देंगे। क्लीन क्लीन कमांड चलाने के बाद में एक हम यहाँ पे प्राइमरी पार्टीशन क्रिएट कर रहे हैं। Create par space pri space size equals one five zero triple zero, डेढ़ सौ जी बी का पार्टीशन बनाएंगे हम यहाँ पे प्राइमरी। इसको एक्टिव कर देंगे और इसके बाद में इसको हम फॉर्मेट करने जा रहे हैं। तो फॉर कमांड है, for space F S equals N T F S space quick. ये कमांड डालने के बाद में गाइस हम क्या करेंगे, इसको असाइन कर देंगे ड्राइव, और असाइन करने के बाद में हम एग्जिट हो जाएंगे, इससे भी एग्जिट हो जाएंगे। कमांड प्रॉम्प्ट से एग्जिट कर जाने के बाद में आपको गाइस क्या करना है, इसको रेड बटन से क्लोज करते जाना है और हमको अपना कंप्यूटर एक बार फिर से रीबूट करना पड़ेगा। क्योंकि हमने जो पेन ड्राइव कनेक्ट की है वो यहाँ पे कनेक्ट हो नहीं रही है, तो हमने अल्ट आर किया रीस्कैन के लिए, बट यहाँ पे ड्राइव शो नहीं कर रही है। यहाँ पे अभी भी ड्राइव शो नहीं कर रही हैं। आपकी पेन ड्राइव ठीक से पहले से कनेक्ट नहीं थी, इसलिए ये यहाँ पे ड्राइव अभी शो नहीं कर रही हैं। तो हम चलते हैं फिर से अपने कंप्यूटर को रिस्टार्ट किया है गाइज, और यहाँ पे गाइज रिस्टार्ट होके जब हमारा कंप्यूटर वापस आता है, ये आप देख रहे हैं कि ये अखिलेश यादव जी का कंप्यूटर है और इसमें हम लोग डाउन कर रहे हैं, अपनी जो पेन ड्राइव है उससे बूट करा रहे हैं दोबारा से। आपने अपनी हार्ड ड्राइव का जो है डिस्क पार्ट से पार्टीशनिंग कर दी है और यहाँ पे अपने कंप्यूटर को फिर से रिस्टार्ट कर दिया है, तो जाहिर सी बात है कि इस बार जो है ड्राइव शो करनी चाहिए। जब अब की बार वहाँ पे ड्राइव शो करेगी तो हमें क्या करना पड़ेगा कि उसे ड्राइव को उसी ग्राफिकल विंडो से ही फॉर्मेट करना पड़ेगा फिर से। तो हम वहाँ पे आपको जो है दिखाते हैं कि हमारी हार्ड ड्राइव पर जो पार्टीशन हमें शो होंगे उन सभी पार्टीशंस को हमको एक एक करके डिलीट करना पड़ेगा, और हम जब सभी पार्टीशंस को वहाँ से डिलीट कर देंगे तो वहाँ पे अनअलोकेटेड स्पेस शो होना चाहिए। जब अनअलोकेटेड स्पेस शो हो जाएगा तो हम वहीं पे ग्राफिकल विंडो से ही उसे फिर से एक डेढ़ सौ जी बी का पार्टीशन बनाएंगे, जिससे कि ऊपर जो है system reserved partition automatically create हो जाएगा। अभी आप यहाँ पे ध्यान दें, ये एग्रीमेंट है, एक्सेप्ट किया और यहाँ हमने कस्टम में जाके चेक किया तो यहाँ पे ड्राइव शो कर रही हैं। हमने एक एक करके इनको हटा दिया इस टाइप से गाइस। हमें पूरा एक सिंगल अनअलोकेटेड स्पेस शो होना चाहिए। इसको भी मैं हटा रहा हूँ। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि सिर्फ एक ही है और हम यहाँ पे अब डेढ़ सौ जी बी का Partition बना देंगे, ओके कर देंगे। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि इसके ऊपर एक सिस्टम रिजर्व्ड का Partition बन गया है। उसको आप नहीं छेड़ेंगे, Partition पे हैं उसको अल्ट एफ से प्रेस करके फॉर्मेट कर देंगे गाइस। और इसके बाद में अल्ट एन कर देंगे तो ये नेक्स्ट पे क्लिक हो जाएगा और आपके कंप्यूटर पे विंडोज़ की installation स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइज ये वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो के अंत में comment करके जरूर बताइएगा। और इसी टाइप के टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए आप हमारे Anurag lab three M YouTube channel को subscribe करना ना भूलें। आपका अपना दोस्त अनुराग पांडे, आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।